नवश्कार, मद्ध्य प्रदेश में जल्द हो सकता है मंत्री मंडल का बिस्तार आज की टॉप स्टोरी यही है खबरों में आगे बढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं आज की सुर्कियों को दिल्ली जा सकते हैं शिवराज सिंग चोहान केंद्री नियतरुत्त की हरी जंडी मिली तो 30 जून तक मंद्री मंडल का बिस्तार तै मंडला में एनस्वियाई जिला महा सचिप की गोली मार कर हत्या आरूपी मौके से फराग कॉंग्रेस ने उठाए शिवराज सरकार पर सवाल मद्रदेश के तमाम जिलों में धूमधाम से पहुँचा मानसून 13 जिलों में 24 घंटे के भीतर भारी बारिश की चेताबनी सुर्गेवाद खबरों के विस्तार पर नज़र डालते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं मद्रदेश की सियासत की सबसे बड़ी खबर को अगर सब कुछ ठीक रहा तो 30 जून तक मद्रदेश मंत्री मंडल का विस्तार हो सकता है शिवराज सिंग चोहान के इंद्री नितरुत से मिलने के लिए दिल्ली रवाना हो रहे हैं और अगर दिल्ली ने उपको समय दिया और मंजूरी दी तो 30 जून तक शिवराज सरकार अपना मंत्री मंडल विस्तार कर सकती है किसको मिलेगा मौका और कौन से चेहरे हो जाएंगे ड्रॉप दक्षिन भारत की दो दिन की निजी धर्मे क्यात्रा के बाद मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान शनिवार की दो पहर राजधानी लोटाए राजधानी लोटते ही एक बार फिर मंदल विस्तार की सुब्वगाहट शुरू हो गई है सूत्रू का कहना है कि संभावता मुख्यमंत्री आज रात या रविगार सुबा दिल्ली जा सकते हैं उन्होंने केंद्री नेतरुत्य से मिलने का समय मागा है सूत्रू का कहना है कि अगर केंद्री नेतरुत्य से समय मिलने के बाद मुख्यमंत्री दिल्ली जाते हैं तो पूरी संभावना है कि आगामी 30 जून को नए मंत्री मंडल का विस्तार हो सकता है इससे पहले राजपाल लालजी टंडन के अस्वस्त होने के चलते 36 गड़ की राजपाल अंसुया उईके कुमद्ध प्रदेश का प्रभार दिया जा सकता है बताय जा रहा है कि मुख्यमंत्री शिवरास सिंग ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष विश्नु दत्र शर्मा और संगठन मंत्री सुहाज भगत के साथ मिलकर मंत्री मंडल में शामिल किये जाने वाले संभावित भाजपा विधायकों और जोतिरादित सिंधिया के समर्थकों के नाम तै कर लिये हैं बताय जा रहा है कि जाती, छेत्र और सामाजिक संतुलन के साथ पाइटी में ऐसे सीनियर विधायक को तबज्जो दी गई है जो पिछली सरकार में मंत्री नहीं बन पाय थे इसी के बाद पाइटी की मुश्किल बढ़ गई है पाइटी चाहती है कि मौझूदा पाँच मंत्रियों को मिलाकर मंत्री मंडर इतना बड़ा हो कि चार से पाँच स्थान रिक्त रहें यानि साफ है कि अब 24 से 25 लोगों को ही शिवराज की टीम में जगए मिल सकती है इंदल सिंग कंसाना, हरदीप सिंग डंग का नाम शामिल है महीं भाजपा के दो मंत्री बन चुके हैं लिहाजा 15 से 16 नए चहरे भाजपा से तै करने है मंत्री मंडल विस्तार में बसपा, सपा और निर्दली विधायकों को शामिल नहीं किया जाएगा हाला कि बसपा से निलंबित विधायक रामबाई कई मौकों पर भाजपा निताओं द्वारा मंत्री बनाये जाने के वादे का जिक्र कर चुकी है इधर ये भी कहा जा रहा है कि इन विधायकों को निगम मंडलों में कमान सौपी जा सकती है वहीं पूर मंत्री गुपाल भारगव पर अब भी संशय बरकरार है मुक्यमंत्री शिवरासिंग चोहान भाजपा के वरष्ट विधायक गुपाल भारगव को चेत्री संतुनल के चलते विधान सबाध ध्यक्ष बनाना चाहते हैं लेकिन गुपाल भारगव इसके लिए तयार नहीं है उन्होंने केंद्री नितरुत्त के सामने अपनी बात रख दी है इसके बाद उन्होंने मुक्यमंत्री से मिलकर भी अपना पक्ष रख दिया है अगली ख़बर के तरफ रुख करते हैं मद्दपरदेश के मंडला में NSUI के जिला महा सुचिप सोनू पारोचिया की गोली मार कर हत्या कर दी गई है उनकी हत्या बीती रात उस वक्त की गई जब बे अपने चचेर भाई के जन दिन की पाटी में शामिल होकर घर लौट रहे थे गटना मंडला जिले के महराशपुर इलाके की बताई जा रही है हत्या के बाद आरोपी फरार है अब कॉंग्रिस ने इस पर शिवरार सरकार को घे रहे मंडला में शुकरवार की दात संभागे राश्टिये चातर संगठन यानि के NSUI के मंडला जिला महासचेप सोनू परोचिया की गोली मार कर हत्या कर दी गई परोचिया अपने दो दोस्तों के साथ चचेरे भाई की जनम दिन की पायटी मना कर बाइक से घर लोट रहे थे आरोपी जबलपूर का रहने वाला बताय जा रहा है पुलिस के मताबिक शुकरवार शनिवार की रात सोनू अपने चचेरे भाई की जनम दिन की पायटी से शामिल होकर महराजपूर के पास एक ढावा में गए थे वहाँ सेवाए बाईक पर अपने दो दोस्तों के साथ घर लोट रहे थे रास्ते में उनकी बाईक को एक बुलैरो गाड़ी ने टक्कर मार दी इसके बाद आरूपी ने गाड़ी से उतर कर सोनू के सीने में गोली मारी और वहाँ से भाग गया गंभीर हालत में उसे मंडला जिलास पताल लाए गया जहां डॉक्टरों ने उसे मरत गोशित कर दिया गटना के दोरान सोनू के साथ बाईक पर उसके दोस्त दिगंबर, बैरागी और दीपक भी मौजूद थे अगली ख़बर के तरफ बढ़ते हैं मद्द परदेश में मानसून की दस्तक हो चुकी है और जमा जम बारिश का दौर भी शुरू हो गया है पहले दिन अच्छी बारिश शुक्रवार और शरीवार को देखने को मिली इस दोरान कई इलाकों में 100 मिलीमीटर से उपर बारिश हुई चटरपुट जिले में भुपाल में कई इलाकों में अच्छी बारिश देखने को मिली आगामी 24 गंटों में 13 जिलों में भारी बारिश की चेताबनी भी मोसम में भार ने जारी की मद्यपरदेश में तीन दिन की उमस और गर्मी के बाद शनिवार सुबह तक परदेश में कई जगहों पर जम कर बारिश हुई कई अलाकों में तो नदी नाले और फान पर आ गए खासतोर पर देवास और सूनकक्च में जादा बारिश होने से लोगों के सामने परिशानी खड़ी हो गई बोपाल में जहां बीते 24 गंटों में 51.2 मिली मीटर बर्शा होई है तो वहीं धार में सबसे जादा 110 मिली मीटर और छतरपुर के नगाउं में 103 मिली मीटर बारिश हुई है मौसम बिभाग नेगले 24 घंटे में प्रोदेश के 13 जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश की चेताबनी भी जारी की है बारिश के कारण कई जिलों से नुकसान की तस्वीरें सामने आ रही है गुना में तेज बारिश के कारण जिलास्पताल में पानी भर गया सर्जिकल बिभाग के 2-3 वार्डों के अलावा कोविड वार्ड में भी पानी गुस गया यह पानी बाहर से अंदर नहीं आया बलकि ओवर्फलो हुई नालियों के कारण अंदर से ही अंदर भरता चला गया तो आज को बिलिटिन में इतना ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे हैं पेप्टिक टायम मद्धिपरदेश समाचार पर अपने जिले की चोटी बड़ी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें और फेस्बुक पर लाइक कर लें मुष्यार